Hello friends, welcome to crazy GS Adda. तो फ्रेंड्स आज हम आप लोग के लाए जो ssc gd का एग्जाम होने वाला फ्रेंड्स, उसको देखते हुए हम gk gs का सेट नंबर एक आपके लिए लाए हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और देखिएगा क्वेश्चन किस किस टॉपिक से हम लेके आए हैं। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि 323 ईस्वी पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु हुई थी। आपको बताना है कि उसकी मृत्यु कहाँ पे हुई थी। ऑप्शन में आपको दिया है फारस में, बेबीलोन में, उसके बाद मैसेडोनिया में, तक्षशिला में। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि बेबीलोन में सिकंदर महान की मृत्यु हुई थी। कब? 323 ईस्वी पूर्व। तो फ्रेंड्स आप इसे ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन पूछेगा कि सिकंदर महान का जन्म कब हुआ था? तो 356 ईस्वी पूर्व में हुआ था। और सिकंदर महान ये मकदूनिया या मैसिडोनिया का ग्रीक शासक था और इसका जन्म 356 ईस्वी पूर्व में हुआ था। आप पूछेगा कि इसका मतलब पिताजी का क्या नाम था? तो फ्रेंड्स सिकंदर का पिता का नाम था फिलिप। आप इसे भी ध्यान में रखिएगा। और ये अरस्तु के शिष्य थे, यानी कि इसके गुरु कौन थे? अरस्तु। तो फ्रेंड्स भारत पर क्वेश्चन पूछेगा कि भारत पर सिकंदर कब विजय अभियान शुरू किए थे, भारत पर कब आक्रमण किए थे? तो फ्रेंड्स भारत पर सिकंदर महान 326 ईस्वी पूर्व में आक्रमण किए थे। कहाँ पे? पंजाब, पंजाब के शासक थे पोरस, उसके साथ युद्ध हुआ था, जिस युद्ध को हम लोग हाइडेस्पीज के युद्ध या झेलम के युद्ध के नाम से भी जानते हैं, जिसमें से पोरस का हार हुआ था। उसके बाद इसको मगध साम्राज्य पर आक्रमण करना था भारत पर और आगे, तो वो लोग वहीं पे पड़ता था ब्यास नदी। तो फ्रेंड्स उस समय ब्यास नदी में भयंकर बाढ़ आया था। तो फ्रेंड्स उसमें ने उस बाढ़ में यानी उस नदी को देखते हुए सिकंदर महान जो सेना थे वो नदी को पार करने से इनकार कर देता, बोला ना हुजूर हम इस नदी को नहीं पार कर सकेंगे, तो वहां से हम लोग लौट चलते हैं। तो फ्रेंड्स इतना भयंकर नदी था ब्यास नदी, उस समय बहुत ही मुश्किल हुआ करता था, तो इसलिए सिकंदर महान आगे आक्रमण नहीं किए, उसी वहीं से 325 ईस्वी पूर्व स्थल मार्ग से होते हुए भारत से लौट गए। और 323 ईस्वी पूर्व में बेबीलोन में 33 वर्ष की उम्र में उसकी मृत्यु हो गई थी। किसकी? सिकंदर महान की। आप इसे ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सन सत्रह सौ अंठानवे में लॉर्ड वेलेजली द्वारा प्रस्तावित सहायक संधि को स्वीकार करने वाला सबसे पहला भारतीय शासक था। ये जो फ्रेंड्स जो लॉर्ड वेलेजली थे ये सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में एक संधि लाया था। संधि कौन संधि था? सहायक संधि। इसको स्वीकार करने वाला भारत का मतलब पहला भारतीय शासक कौन था? ऑप्शन में आपको दिया है अवध का नवाब, उसके बाद निजाम हैदराबाद यानी हैदराबाद का निजाम, कर्नाटक का नवाब, मैसूर का राजा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी यानी कि निजाम हैदराबाद। हैदराबाद के निजाम वो पहले शासक थे जिन्होंने लॉर्ड वेलेजली जी के द्वारा सहायक संधि जो मतलब लाया गया था उनको स्वीकार किया था। कौन? हैदराबाद के निजाम। कब लाए थे? सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व। वैसे तो फ्रेंड्स सहायक संधि का प्रथम बार प्रयोग किए थे फ्रेंड्स फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने किया था पहली बार सहायक संधि का प्रयोग। लेकिन भारत में पहली बार सहायक संधि का प्रयोग किया था कौन? लॉर्ड वेलेजली। आप इसे ध्यान में रखिएगा। कब किया था? सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में। और इसको मानने वाला पहला शासक था, भारतीय शासक कौन था? हैदराबाद का निजाम। आप इसे ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम वायसराय था, तो बताना आपको भारत का प्रथम वायसराय कौन था। ऑप्शन में आपको दिया है लॉर्ड हेस्टिंग्स, उसके बाद Lord Canning, Lord Minto, Lord Curzon. तो फ्रेंड्स इसका आंसर होगा option B, Lord Canning Bharat का प्रथम वायसराय था। फ्रेंड्स अब क्वेश्चन पूछेगा कि जो फ्रेंड्स भारतीय स्वतंत्रता संग्राम हुआ था अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था, उस समय भारत का गवर्नर कौन था? तो फ्रेंड्स उस समय भारत का गवर्नर जनरल था कौन? Lord Canning. Lord Canning के ही शासनकाल में मतलब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो सिपाही विद्रोह के भी नाम से जाना जाता था, और उसका तात्कालिक कारण क्या था? चर्बी वाला कारतूस, वह घटना घटा था। किसके शासनकाल में? लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में। आप इसे ध्यान में रखिएगा। इसके शासनकाल में एक और बहुत ही महत्वपूर्ण घटना मतलब घटा था कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है पारित हुआ था फ्रेंड्स अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। उस समय कौन था भारत के गवर्नर जनरल? तो ये उस समय भी लॉर्ड कैनिंग ही थे भारत के गवर्नर जनरल। किस समय? जब विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन आया था। और अठारह सौ सत्तावन में जो मतलब विद्रोह हुआ था, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का पहला विद्रोह, ये भी लॉर्ड कैनिंग के ही शासनकाल में हुआ था। आप इसे ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पोंग बांध का निर्माण निम्नलिखित में से किस नदी पर किया गया था? फ्रेंड्स ये जो डैम है पोंग डैम, इस डैम को मतलब जो बनाया गया था किस नदी पर बनाया गया था? ऑप्शन में आपको दिया है रावी पर, ताप्ती पर, व्यास पर, डोन पर। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि ब्यास नदी पर पोंग डैम को बनाए गए थे। फ्रेंड्स आप इसे ध्यान में रखिएगा। देखिए ये जो मतलब जो बांध है फ्रेंड्स पोंग बांध, ये बांध को पंजाब, हरियाणा और राजस्थान ये तीनों राज्य के सहयोग से बनाया गया था। और ये कहाँ पे बनाया गया था? तो ये फ्रेंड्स ये ब्यास नदी पर तलवारा के निकट हिमाचल प्रदेश में बनाया गया था। और इसकी ऊंचाई मतलब लंबाई है 116 मीटर और इसकी ऊंचाई है 12 मीटर इस डैम का। तो कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। किस नदी पर है? ब्यास नदी पर है। और इसको बनाया था किसके सहयोग से? तो पंजाब, हरियाणा और राजस्थान राज्य के सहयोग से मतलब पोंग बांध को बनाया गया था ब्यास नदी पर। आप इसे भी ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट बांध है। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्रीनलैंड निम्नलिखित में से किस यूरोपीय देश के अधीन है? जो फ्रेंड्स जो वर्ल्ड का सबसे बड़ा द्वीप है, तो फ्रेंड्स वर्ल्ड का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड ही है। तो ये ग्रीनलैंड जो निम्नलिखित में से किस यूरोपीय देश के अधीन है? ऑप्शन में आपको दिया डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि डेनमार्क के अधीन है ग्रीनलैंड द्वीप। आप इसे ध्यान में रखिएगा। और क्वेश्चन पूछेगा जो ग्रीनलैंड द्वीप है फ्रेंड्स भौगोलिक रूप से ये अमेरिका के अंडर है, अमेरिका के अधीन है, लेकिन जो राजनीतिक दृष्टि से डेनमार्क के अधीन है। कौन? ग्रीनलैंड द्वीप। आप इसे भी ध्यान में रखिएगा, भौगोलिक दृष्टि से अमेरिका के अधीन और राजनीतिक दृष्टि से डेनमार्क के अधीन। ये दोनों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन? ग्रीनलैंड। और ये किस महासागर के बीच स्थित है? तो फ्रेंड्स ये आर्कटिक और अटलांटिक ये दोनों महासागर के बीच स्थित है। कौन? ग्रीनलैंड द्वीप। आप इसे ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चुक्का पावर प्रोजेक्ट का निर्माण भारत द्वारा किया गया है, कहाँ पे किया गया भारत के द्वारा चुक्का पावर प्रोजेक्ट, जो कि चुक्का बिजली परियोजना है। तो ऑप्शन में आपको दिया है नेपाल, भूटान, उसके बाद म्यांमार, मतलब बांग्लादेश। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि भूटान में नरेंद्र मोदी जी के द्वारा चुक्का पावर प्रोजेक्ट को मतलब निर्माण कराया गया था, नहीं बनाया गया था। चूंकि देखिए फ्रेंड्स, प्रत्येक साल भूटान से करोड़ों रुपए की बिजली प्राप्त होती है भारत को, इसलिए मतलब मोदी जी ने भूटान में चुक्का पावर प्रोजेक्ट को बनाया गया था। कहाँ पे? भूटान में। आप इसे ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन बहुत बार पूछा भी है कि चुक्का पावर प्रोजेक्ट कहाँ पे है, तो यह भूटान में है और यह भारत सरकार के द्वारा बनाया गया है। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष थी, जो फ्रेंड्स आईएनए है, इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसकी पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? ऑप्शन में आपको दिया है सरोजिनी नायडू, भिकाजी कामा, एनी बेसेंट, विजयलक्ष्मी पंडित। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, एनी बेसेंट भारत राष्ट्र कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, जो कि 1917 में कलकत्ता के अधिवेशन में ये अध्यक्षता की थी एनी बेसेंट। और क्वेश्चन पूछेगा कि भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी, तो ये सरोजिनी नायडू थी और ये 1925 में कानपुर में जो अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता की थी कौन? सरोजिनी नायडू। आप इसे ध्यान में रखिएगा। प्रथम महिला वो एनी बेसेंट 1917 के कलकत्ता अधिवेशन, उसके बाद प्रथम भारतीय महिला सरोजिनी नायडू 1925 के कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे कौन? सरोजिनी नायडू। आप इसे ध्यान में रखिएगा। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक भी कर दीजिए ताकि हम मोटिवेट हो सके और आपको अच्छे तरह से पढ़ा सके। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी स्थल जो कालीबंगान है निम्नलिखित में से किस प्रदेश में है? आपको बताना है कहाँ पे स्थित है कालीबंगान, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता के एक महत्वपूर्ण स्थल थे। ऑप्शन में आपको दिया है राजस्थान में, गुजरात में, मध्य प्रदेश, उसके बाद उत्तर प्रदेश। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि राजस्थान में स्थित है कालीबंगान, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता के बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल थे। फ्रेंड्स आप इसे ध्यान में रखिएगा। और ये कहाँ पे है? राजस्थान में, और ये राजस्थान के घग्गर नदी के किनारे स्थित है कालीबंगान। और क्वेश्चन पूछेगा कि इसका उत्खनन करता कौन थे कालीबंगान के, इसको मतलब कौन उत्खनन करवाए थे, तो ये बीबी लाल और बी के थापर दोनों ने मिलकर मतलब कालीबंगान का खोज किया था। और ये घग्गर नदी के किनारे स्थित है जो कि राजस्थान में है। और यहाँ से पूछेगा किसका साक्ष्य मिला है, तो फ्रेंड्स जूते हुए खेत का प्रमाण कहाँ से मिला है? कालीबंगान से मिला है। और अग्निकुंड का भी अवशेष कालीबंगान से ही मिला। आप इसे भी ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जूते हुए खेत का प्रमाण कहाँ से मिले हैं, तो कालीबंगान से मिले हैं। और अग्निकुंड का प्रमाण ये भी कालीबंगान से मिले हैं। और उसके बाद न, मतलब नक्काशीदार ईंटों का भी प्रमाण कालीबंगान से ही मिले। ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे ध्यान में रखिएगा। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पित्त जमा होता है, नहीं बताना आपको फ्रेंड्स पित्त कहाँ पे जमा होता है। ऑप्शन में आपको दिया है पित्ताशय में, ग्रहणी में, यकृत में, प्लीहा में। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि पित्त पित्ताशय में जमा होता है। अगर यहीं पे क्वेश्चन पूछेगा कि पित्त का स्राव कहाँ से होता है, तो फ्रेंड्स पित्त स्रावित होता है यकृत से और जमा होता है पित्ताशय में। आप ये दोनों बातों की याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि पित्त यकृत से स्रावित होता है और जमा कहाँ होता है? पित्ताशय में। तो फ्रेंड्स इस तरह से क्वेश्चन आप इसे भी रिलेट करके याद कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के ये लास्ट क्वेश्चन है कि पिनियल ग्रंथि, जो पिनियल ग्लैंड है फ्रेंड्स, ये कहाँ होती है? पिनियल ग्रंथि कहाँ होती है? इस क्वेश्चन में कह रहा, ऑप्शन में आपको दिया है यकृत में, उसके बाद मस्तिष्क में, गुर्दे में, गर्भाशय में। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि मस्तिष्क में, यानी कि दिमाग में होते हैं पिनियल ग्रंथि। आप इसे ध्यान में रखिएगा। और फ्रेंड्स पिनियल ग्रंथि से मेलाटोनिन हार्मोन निकलते हैं, जिसके कारण हम लोग मतलब नींद आते हैं हम लोग को, या जगते हैं हम लोग, या मौसम संबंधी कोई भी घटना का नियमन करते हैं हम लोग, किसके कारण? तो ये मेलाटोनिन हार्मोन के ही कारण हम लोग के साथ ऐसा होता है। हम लोग कब नींद लग जाता है, कब जगते हैं, सारा किसके कारण होता है? तो मेलाटोनिन हार्मोन के ही कारण होता है। और ये हार्मोन कहाँ से निकलती है? तो ये पिनियल ग्रंथि से निकलती है। और पिनियल ग्रंथि कहाँ पे स्थित होती है? तो ये दिमाग में, यानी कि मस्तिष्क में होती है। आप इसे ध्यान में रखिएगा। और इसको तीसरी आंख भी कहा जाता है पिनियल ग्रंथि को। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स आज का क्वेश्चन बस यहीं तक था। I hope सारे क्वेश्चन हम समझा दिए। अगर आप नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल crazy gs adda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। Thanks for watching video, धन्यवाद। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।